पिताजी जी मेरा नाम रिपुदमन सिंगर जी जी मैं पुहाएं का निवासी हैं और रात दो बजे से मेरे पिताजी को अक्सीजन नहीं मिली और आज हम आपको सुनवाएंगे पेलित की जुबानी पेलित की कहानी आयते सोच के कि अपने पिता और अपने जीजा की जान बचा कर ले जाएंगे लेकिन आरोपों पर आरोप लगे और किस अंदाज में लगे आज ये बोलेंगे और पूरा देश सुनेगा कि क्या हो रहा ह देश में करोना के नाम पर कितनी लापरवाई आज पेलित बोलेगा और देश सुनेगा लेकिन इसके बाद क्या क्या होगा अभी कुछ कहानी जा सकता सिर्फ नाम है करोना क्या है करोना लेकिन इस करोना ने कितनों के दिल दहला दिये नहीं मिला इंसाफ रूरो कर कर रहे ह क्या आईए हम आपको विस्तार से जुनवाते हैं उन्हीं की जुबानी करोना ढोकला कहिए यह करोना का बहाना करके आदमी कहां सोसवकर उसको जान से मार दिया जाए जाए जिसका गारजियन वो तो सब कुछ करने को तयार है उसके पैसा नहीं होगा वो भीक मांगेगा जैस लेकिन उसे संतुष्टी संतुष्टी तो होनी चाहिए यह संतुष्टी मुझे नहीं मिली है मेरे बस यही रीजन है कि अगर इनकी डेट बॉर्डी अगर इनकी देथ हुई है तो इनकी अहां के लपरवाई से हुई है मैं एक 8 गंटे तक 6 गंटे तक सपोर्ट किया लेकि इनकी नहीं तो जब 10 मिन का समय देखे आप आजा कर देख लो नहीं देखा है उसके बाद रात में भी इनोंने मुझे नहीं दिखा है ठीक है कि मरने वाले का क्या नाम था इनका नाम राजेश कुमाथ प्रशाद है सन आप राम टहल प्रशाद अच्छाद ग्राम मैडी दिस्टिक चंदवली यहां याज 16 अरिस एडमिट है कि मेडीकल कॉली श्याजापूल इसे जिस्टिक अस्पिटल में एडमिट है मैं कल का यहां पे आया हूं कल मैं silक बज़न किरा कर Teachers मैं डॉक्टर और नर्स और जो गार्डवाय है उनसे काफी ज्यादा रिक्वेस्ट किया चार घंटे तक मैंने रिक्वेस्ट किया कि मेरा मरीज आपके आईसी रूम में ग्राउंड फ्लोर पे 20 नमर जो बेट है उस पे से नीचे गिर गया है किर्पया उसे ऊपर उसके बेट पर रख दें और उसको मेडिसीन या खाने की चीट उससे पूछे सो क्या दिक्कत है लेकिन चार घंटे तक कोई नहीं गया सिर्फ यह कह रहा है और उसी का यह नतीज़ा है जो आध मुझे यह रिस्पॉंस मिला है सुबह में मैं गया नौ बजे के आसपास में मैंने पूछा डॉक्टर सब क्या इस्तिती है मरीज की डॉक्टर सब में फाइल खोली और बता दी कि इनका पुल्स जो है 94 चल ला जो कि मैं सुबह और कल सा क्राइब एंटे में कर आयों जो यह कोवेट वार्ड में पूछा इनको क्यों रिफर कर रहा है कि इनका कैना सा मैं करा रहा हूं करा रहा हूं जो यह जीजा जी पड़ी है इनके लिए मैं बीस बार कम सगम पचास नो बार मैंने चक्कर मारा है लेकिन वहां पर मेरा कुछ भी नहीं हुआ लेकिन वहां पर नहीं हुआ चार गंटे तक वह उपर से नीचे रहे हैं मैं रात को जब कमरे पहुचा तो दो बजे फोन आया कि कोई वहां पर वाड़ आ नर्स गया कि क्या है तुमने खाया नहीं खाया तुम्हें लगी नहीं क्या मानते हैं हम यह मानते हैं कि आपर लपारवाही बहुत ज्यादा यह समय लिए करोना ढोकला काई यह करोना का बहाना करके आदमी कहां सब्सक्राइब उसको जान से मार द वहोड़ है उब दरभांगा इन को स्रिप्प करने वाला था लेकिन स्रिप्प नहीं कर औ song нे मुझे कि अlarनी कि आपको के मरीं की संद्सुन मोरी यह से था मैं बता दूगा मैं बता दूग और रिफर कर रहा हूं तो बस यही चीज़े चल रही है और जब मैं एक बदे बा 준 बाहर्टा की तो की नहीं करो नहीं उनके नहीं जाना मैं बात करूंगा मैं मुझे दौरा यहां आपके बीवाग से कि मरीज की हालत खराब है आप अगर तीन घंटे डिले करोगे तो मैं तीन घंटे में क्या कर लूँगा कि और उसी तीन घंटे का नतीज़ा है कि जो मुझे जिनके डिट बॉड़ी में लिए समाज को कुछ कहना चाहेंगे समाज से समाज को और मैं सरकार से ही कहना चाहता हूं कि जो मरीज जैसे भी है अगर वो कह रहा है कि मुझे सपोर्ट चाहिए वाडवा या गल्स का तो प्लीज उसे सपोर्ट करें और उसे दें ताकि वो अपनी सक्ति स्वयम परदान करते के आप सुबह आते हो एक बार सर्वे करते हो साम को सर्वे करते हो बस उसके बाद आपने राजिश प्रोटोकॉल है उसके अंतरगत आप अंदर जाओ अपने मरीज को खान पान जो भी है स्वास्य समंधिश जो उसको दिक्कत आ रहे उसकी अंदर की क्या बात है कुछ क्या चला है वो पूछिए या फिर उसके गार्जियन को बोलिए जाने के लिए अपने प्रोटोकॉल है जब आप कीट पहना के अपने गार्डवार को अंदर भेज सकते हैं तो एक गार्जियन को भी आप अंदर भेज सकते हैं पैसा उसका ही लगेगा आप नहीं दे पाएंगे तो जिसका गार्जियन है वो तो सब कुछ करने को तयार है उसके पैसा नहीं होगा वो भीग मांग तक सपोर्ट किया लेकिन उन्हें मुझे ना तो जब दस मेंट का समय देखे आप आज आकर देख लो नहीं देखाए उसके बाद रात में भी इन्हों नहीं देखाए ते अच्छा तक हास्पिटल में फोन करकर के जान खाली उससे पहले बात होती थी आपकी पिताजी से लगातर मेरी बात होती दिए बात है रात दो बज़े मेरी बात ही बोले बेटा मुझे यहां अक्षिजन नहीं मिल लगा है मैं बहुत परेशान हूं अच्छा मरने से पहले उन्हों नहीं यह कहा हां दिक्कत बताई हां मेरा अक्षिजन लेवल 72 हो गया है वीडियो काल हुई है मेरे पे स्क्रीन से वर अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो इस चैनल नहीं है तो को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकों को दबाना ना भूलें ताकि आप कोई भी नई वीडियो का अपडेट मिस नगर पाएं